नमस्कार उत्राखन के बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ रेचा सिंग चले एक खबरों के शुरुआत करते हैं प्रदेश के मुख्य मंत्री तीरस सिंग रावत ने अपने दिल्ली दौरे के दूसरे दिन केंद्र रक्षा मंत्री राजना सिंग से सिस्टा चार भेट की इस तोनार सीम ने रिशुकेश और हलद्वानी में DRDO के माध्यम से एक कोविट सेंटर की स्थापना करवाने के लिए रक्षा मंत्री का आभर व्यक्त किया वैस एम तीरस सिंग रावत ने किंद्रेजरल शक्ती मंत्री गजेंदर सींग सिखावाथ और चीफ आफ डेफेंस इस्स्ताफ विपिण रावत से भी मिले CM तीरत ने CDS विपिन रावत से उत्राखंड में रक्षा निर्माण और एरोस्पेस निर्माण के श्यतर में पढ़ावा देने को लेकर चर्चा की कि प्रदेश के पूर्व सियं म, त्रुविन सिंग रावत ने रिष्यकेश ब्यापार सभा में रक्तिदान शिविल के आक्षबारम किया इस सबसब पर तरविनिस सिंग रावत ने कहा कि संक्रमर्ड के इस दौर में ब्लड बैंकों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है रक्त की कमी के चलते मरीजों को दिक्कत उठानी पड़ रही है और ऐसी में राज्यों के युवाओं को आगे आकर रक्तदान करना चाहिए जिससे मरीजों को रक्त की आपूरती मिल सके मैंने 14 मई को दोई वाला से मुहिम के सुरुवाद की गई थी और आपने देखाओं का बीच में रक्त का अभाव होने लग गया था हमारे तमाम अस्पतालों में तो हमने एक आवहान किया कि हम राज्यवासियों से कि हम रक्तदान करें टीका करन से पहले हम रोग रक्तदान करें और मुझे खुशी है कि एक मुहिम सी प्रदेश में चल पड़ी है और आज जो हमारे रक्त वैंक में हैं वो कहना लगे कि थोड़ा स्लो के ही है क्योंकि आवस्पता से अधिक रक्त समामारे रक्त वैंकों में एकतित हुआ है मेरा गाओं कोरोना मुक्त गाओं की प्रेणा को लेकर देरादून के सहस्पर में भारतिये जनता युबा मोर्टरा की टीम और इस्थानिये संग्ठनों ने आईश फ्रक्षा कित, मास्क, सैंटाइजर, बायो, डिग्रिडेवल, इको फ्रेंडली पेट्स और जूस का बत्रन किया साथ ही वीजेपी के सेवा ही संग्ठन कारिक्रम के तहट भाजियों मों द्वारा ग्रामवाजियों को अन्य जरूरी चीजें उप्रब्द करवाए गई और कुरोना गाइडलाइन का पालन करने की अपील की गई सितार गंज में GGIC इंटर कॉलिज में फ्रेंडलाइन वर्कर्स की रूप में कारेड़त अध्यापकों को कुरोना वैक्सिन की पहली डोस लगाई गई स्वास्तिकर्मियों के फर्टाल पर चले जाने के बाद से रैड क्रोस सुसाइटी डोरा वैक्सिनेशन कराने में अपना सायोग दिया गया वहीं SDM मुक्ता मिश्र ने इस वैक्सिनेशन का निरिक्षन किया इस तोरान मुक्य चिकिस्सा अधिकारी डॉक्टर राजेश आ रहे खंड सिक्षा अधिकारी सुष्मा गौरब भी मौजू तरही परबन एरियाज में संचालित हो रहे हैं उसमें जो रेटकॉस सुसाइटी से ताड़ गरंचर वो अपना एक्टिव पार्टिसिपेशन कर रही है जहां पर जो कमी है, स्टाफ की कमी है, मैन पावर की कमी है, सहीयोग की कमी है, उसकी पूर्टी रेट कॉर्ट सुसाइटी के दोरह की जा रही है। वीरेन एक साधानर परिवार से हैं, उनकी मातर पिता गाओं में रहकर खेती बाड़ी का काम करते हैं, वे एक डॉक्टर बनना चाहते थे, दहरादू से बीएस्सी वायोट्रे करने के दोरान उन्होंने मॉडलिंग भी शुरू कई, उसमें भी उन्होंने सफलता से जंडे ग मैं एक्टर काम करता हूँ मुंबई में, विछले तीन साल से मैं मुंबई में हूँ और अभी रिसंटली मेरी एक मुवी सूट हुई है, जो कि एक बॉलिवुड हिंदी मुवी है, और जिसमें मैं एक्टर काम कर रहा हूँ, उसमें मेरा एक पुलिस इंस्पेक्टर का केरे जिसका नाम है आइस्क्रीम, जैसे कि आइस्क्रीम के बहुत सारे फ्लेवर होते हैं, इसी तरह से इस मूबी में भी बहुत सारे फ्लेवर हैं हमें हमारे छेत्र के युवा तिरिये भाई अमारे दिरेंसिंग आज बॉलीबुट में एक्टर के रूप में फिल्म रिलीज होने वाली है दिपॉली से पहले आइस्क्रीम तो हमें हमारे छेत्र बल्वाकोट के सबी युवाओ और ग्रामिडों में एक खुशी की लहर है जि इस ग्राम सबा का नाम रोसन क्या? इस ग्राम सब्सक्राइब का नाम रोसन क्या? इस ग्राम सब्सक्राइब का नाम रोसन क्या? हैं कंपनी टाइम से कभी पैमेंट नहीं कर रही है और इस बार आपको पता है कुट पुरी दुनिया पर ऐसे पहला है और मैं ऐसी सिचुएशन में भी आपे काम बंधाल ने क्या लेकर कंपनी वही है फिर हमारे च्छेश मैने पूरा हो गया और प्शेश मेले का प्रेमिन अभी किसी को भुकता नहीं दो यह महारा जो पिछले साल का जो नीस बीस पाल पस्टाध का जो बॉनस है वो भी आज तक हम को पेिले क्यागिया कंपनी देली अपनी मनमर्जी करी है चैनल दीलिए तीर मैने की 2020 की सेलडी में मिले घी है अगस्त शितंबर अख्तुबर की सेलडी तो टोडल किते मैने होगे हैं यह इसको तंखा को न मिले होगे हैं साथ हो मैंने परुष्कने जाना है तो यह की 2020 किया है अगर सितंबर और अक्टूबर की खटीमा में वन विभाग ने लकड़ी तसकरों के खिलाब कारवाई की है दरसल वन विभाग की टीम ने गाओं पहिनिया और मुड़ा किसनी के बीच तड़के साल के आठ गिल्टों में लदी पर ट्रक्टर ट्रॉली को जब्त कर लिया हाला कि इस कारवाई के तौरान तसकर अंधेरी का फाइता उठा कर मौके सिफ्रार हो गए फिलाल पोलीस पूरे मामले की जाच कर रही है कि दूर्बा से फोन आए कि कोई जै मुगूर दारा कि एक ताली में माल आ रहा करके तो मैंने तुरन अपने स्टाफ को एक टीम गड़ित करी गड़ित करने के उपरान जै हम में को जारा बटाय गया कि जै पहनिया और भूरा किसी की बीच में कोई ताली जा रही है मेरा स्टाफ तो वहां गया और जा करके इसके टाली को कैचशप के जैसे इनने घराबंदी करें अब इसकी जांच के जारी है कि लगड़ी आही कहां सहय करके खानपुर में जमीनी विवाद को लीकर दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया दरसल एक पक्ष के खेत में सबजी की फसल लगाने का काम कर रहा था और इसी दोरां दूसरा पक्ष भी मौकी पर आ गया और दोनों पक्षों के में कहा सुनी के बाद जमकर लाठी डंडी चली इस खूनी संघर्ष में महिलाओं सहित करीब साथ लोग घाईल हो गई है वही सूचना के बाद मौकी पर पहुँची पुलिस ने सिती काब उपर की और घाईलों को अस्पदाल पहुँच आया गया फिलाल पुलिस ने मावना दर्श करके जाँ शुरू करती है सारे लोग तेमार कितने लोग आये लोग हम तेन चार लोग आया ले जी पुलिस ने तहरी दी लिखका हमा बस इंहर्टवार दह्रादून रस्टि राजमार्ग पर नेपाली फॉम पर टोल प्लाजा परनाय ज़ानी की आदेश को नरस्त कर दिया है तोल प्लाजा के वोद में ग्राम प्रधान संगठन द्वारा धना प्रदेशन यह जा रहा था विदाय सवाद द्यक्ष्णी जनता की समझसा को देखते हुए तुरंत इस मामले में मुक्यमंति तिर्यासिंग रावत सिक्षा मंत्री रमेश पोक्रिया समेथ लोग नेमा इसके लिए जो पिछले 25 तारिक से लगातार मेरे दौरा चाहे मुख्यमंतिरी से बात करने का विशे हो चाहे नेचाई की अधिगारियों से बात करने का विशे हो चाहे पीड़वुडी के जो मुख्य सचीव हैं कोविट काल में जहां तमाम गतीव विदियों पर व्राम लगा हुआ है तो वहीं ऐसी में साइवर ठक सक्री हो रहे हैं कोविट कर्फ्यू के चलते चोई लूट जैसी घटनाओं को अंजाम देने वाले अपरादी तत्व अब साइवर क्राइम को बढ़ावा दे रही है वहीं परिस भी साइवर क्राइम की चेन तोड़ने की रणनिती पर काम कर रही है तरसल कोरोन संकमर के चलते प्रदेश पर में कोविट कर्फ्यू लागों किया गया है जिसके मादी नजर तमाम गतिविदियों पर राम लगा हुआ है जिससे चलते साइवर क्राम का ग्राफ भी बढ़ गया है पिछले तेर्ड माहिने से कोरोन संकमर के चलते बाज़ार बंद है तो लोग अधिकतर सामनों की खरेदारी ओनलाइन ही कर रही है इसलिए साइवर अपराद में काफी बढ़ात्री हो गई है रोड़की शहर और देहात शेत्र में 20 से अधिक मामले साइवर ठगी के सामनी आ चुके हैं लोगों को जागरुदा भी कर रहें इसमें पेसिक चीसों फालो करेंगे तो इस टाइफ का शाइबर फ्राटन शिकार नहीं होंगे जैसा अनला किषी जो भी अमरे ट्व लिए किसी शेयर से कुसी शेयर ने करा करा के दो उस दिर्दी के पाई्सा कर सकते हैं अबी दो दिन फ्राइले भी 25 मेही को एक विक्तितारेश शैयर मार्केट का इसमें जोवान नब्य हजार रुपय के ठगी हो गया था तक कल रुपस हमारे साइबर सुल दोरा खारवाय करके उस नब्य हजार रुपय को वर्मत करके उनको वापस दिला दी गई आधिनियम के तहट मामरदश करके जान शुरू करती है वैपारियों को आर्थिक सहाइता देने और बाजार खोलने की मांग को लेकर अलमोडा में कॉंग्रेसी उन्हें धरना प्रदेशन किया इस तोरान हातों में तक्तियां थामें कॉंग्रेस काले करता हूं दुकांदारों का बिजली पाने का बिल माफ करने और आर्थिक पैकेस देने की मांग उठाई अलमोडा पूर्व विधायक मनोश दिवारी के ने तक्व में कॉंग्रेस कारी करता हूं सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग करते हूए बाजार खूलने और सभी वैपारियों को कोचिंग सेंटर संचाल को जिम संचाल को आर्थिक सहता देने की मांग को लेकर इस्थान ये श्रहित पार्क में था करो रोनाम हमारी के दोरान पुर्देश सरकार द्वारा भारा सरकार द्वारा जो इसा निर्दे संच दिये गए थे उसके तहत व्यापारियों द्वारा अपना पूर समर्पन दिया गया और लगाता हूपानों को बंद रखने का कान गया लेकिन की द्वारी के बजार को पूइन के नियमों में श्तिल्था देते वे उनले का काम करें उसके साथ-साथ जो हमारे वैपारी हैं उनके रिन को ये ब्याज को माफ करने का साम करें जस्पूर में नश्री के खिलाफ चलाए जौरही अबियान के तहद पुलिस को एक और सफलता हत लगी है दरसल पुलिस ने ब्यालिस ग्राम स्मैक के साथ दो तसक्रों को गर्फतार कर लिया है जौनकारी के मताबगी दोनों यूपी के बरेली से स्मैक लेकर जस्पूर में बेशते थे इफलाल पुलिस ने दोनों के खिलाफ मामरादाश करके जान शुरू कर दी है इस देशन उसके तायत आज हम लोग ने दो लगों को गिरतार किया एक फुर्षीद है यह पासपूर का रहने वाला है और दूसरा एविर्पान है वो यह के लोकल है यह जस्पूर का रहने वाला है चाल मेंसे के पास तो इनके पास से लगभग 22 ग्राम स्मैक ब्राम हुई और यह अगयान लगाता चलता रहा है क्योंकि नैसे का कारवार यहां पर चोटे जच्चों पर बहुत गरूप रहा है जस्पूर में वैपार मंडल पदादिकारियों का परदेश सरकार के खिलाफ गुस्सा फूर्ट पड़ा है वैपारियों ने हाथ पर काली पच्टी बा ही है वैपारियों ने परदेश सरकार से बाज़ारों को खोलने की मांग पूरे जैसे जैसे गाइडलाइंग गौवर्मेंट की आतरी हैं उस हिसाफ से हम लोग अपने अपने प्रिश्चान बंद करते रहे हैं जब उनने समय दिया तो हमने भोला उसके बाद हमने बंद कर आज परिश्चित ही आ गई है कि हम नोकर की नोकली नहीं दे पा रहे हैं बिज़ी के बिल नहीं दे पा रहे हैं सरकार से बार बार मांग मानने के बाद भी बार बार निवेदन करने के बाद भी सरकार के कान से जू नहीं रहे नहीं है हमें मजबूरन ये दुरोध के लेकिन बीज़पी सरकार के लिए विधाय के चक्र काइट रही है लेकिन बीज़पी सरकार में करीब ज़नता के सुनने वाला कोई नहीं है लेकिन आज कुम तो निमट गया, कुम तो इन्होंने निमटाई दिया बंदर बाट करके सीवर लाइन कहा है? सीवर लाइन जब तक नहीं मिलेगी हम इन शेत्रों में लगातार परदर्शन करते रहेंगे और इस सरकार को मजबूर करतेंगे इनको सीवर लाइन देनी ही पड़ेगी चाहे वो कुछ भी हो जाए जब तक भी सीवर लाइन की मांग पुरी नहीं होगी कांगेरेस न遊戲 जुकेगी और आधरनियa प्रितम सिंग जी के नेतत में, आधरनियa हमारे सोनिया गांदी रहुल गानदी जी के नेतत में हम इस लड़ाई को लड़ते रहेंगे तो इसी के साथ उत्राखन के बुलेटिन में इतना ही देश तुनिया की तमाम ख़वरों के लिए देखते रहें